नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका PRAKASH CLASSES के ऑनलाइन क्लास में। आज यूपी टेट, सी टेट और सुपर टेट की परीक्षाओं के लिए हम आज त्रिभुज लेकर आए हैं और त्रिभुज बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। यहाँ से बहुत सारे प्रश्न पूछे जाते हैं। सबसे मुख्य बात तो ये है कि इस समय यूपी टेट की परीक्षा है 28 नवंबर को, बहुत जल्दी आने वाली है। विद्यार्थी तैयारी करते हैं लेकिन लास्ट में जो छूट जाता है वो मेंसुरेशन, क्षेत्रफल या आयतन से संबंधित टॉपिक उनका छूट जाता है। इसलिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि वे इन चीज़ों पर भी ध्यान दें, क्योंकि यहाँ से भी प्रश्न परीक्षा में पूछे जाते हैं। चलिए शुरुआत करते हैं इसके साथ हम त्रिभुज की। त्रिभुज क्या होता है? तो त्रिभुज एक ऐसी आकृति होती है जिसमें तीन भुजाएँ होती हैं, तीन कोण होते हैं और तीन भुजाओं से घिरी हुई एक बंद आकृति होती है। ठीक है, तो देखिए ये हमारा एक त्रिभुज है। हाँ, A B C, A B C एक त्रिभुज है। इस त्रिभुज में तीन भुजाएँ हैं। भुजा पहली, एक भुजा, दूसरी भुजा और तीसरी भुजा। तीन भुजाएँ हैं, तीन इसमें कोण हैं। पहला ये वाला एक नंबर, दूसरा कोण ये है और तीसरा कोण ये है। तो त्रिभुज एक ऐसी आकृति है जिसमें तीन भुजाएँ होती हैं और तीन ही अंतः कोण होते हैं। ठीक है, तीन भुजाएँ और तीन अंतः कोण होते हैं और तीनों कोणों का जो योगफल होता है वो होता है 180 अंश। त्रिभुज के तीनों कोणों का योगफल 180 अंश होता है। ठीक है, अब बात करते हैं हम त्रिभुज की माध्यिका की। तो देखिए ये मुख्य बिंदु हमने लिख रखे हैं, आप लोग यहाँ से नोट कर सकते हैं। समय की बचत हो जाए, कम समय में अधिक से अधिक मैटर आपको उपलब्ध कराया जा सके, इसलिए हमने ये पहले से ही नोट कर रखा है इस पर। तो देखिए तीन भुजाओं से घिरी हुई बंद आकृति को त्रिभुज कहते हैं। परीक्षा में जो ध्यान देने वाली चीज़ होती है वो होती है घिरी बंद आकृति। ठीक है, अगर हम कह दें कि तीन भुजाओं से बनी आकृति, तो तीन भुजाएँ तो देखिए इस तरह से हम लाइनें खींच देंगे, एक, दो और तीन। तीन लाइनें तो इसमें भी हो गई, इसमें भी तीन भुजाएँ हैं, तो ये बंद आकृति नहीं है, इसीलिए ये त्रिभुज नहीं है। तो हमें ध्यान रखना है तीन भुजाओं से घिरी हुई और बंद आकृति हो तभी वो त्रिभुज होती है। ठीक है, तो हमारे मुख्य बिंदु हैं कि त्रिभुज में तीन भुजाएँ होती हैं, कोणों की संख्या भी तीन होती है और तीनों कोणों का योगफल कितना होता है, 180 अंश होता है। ये भी नोट कर लीजिए। अब बात करते हैं हम लोग त्रिभुज की माध्यिका की। तो त्रिभुज, त्रिभुज में एक माध्यिका होती है, वो माध्यिका क्या होती है? त्रिभुज की किसी भुजा के मध्य बिंदु को सम्मुख शीर्ष से मिलाने वाली रेखा त्रिभुज की माध्यिका कहलाती है। त्रिभुज में तीन भुजाएँ होती हैं, किसी भी भुजा के मध्य बिंदु को, किसी भी भुजा के, जैसे ये त्रिभुज बना हुआ है, देखिए पहला भुज त्रिभुज बना हुआ है ए बी और सी, एक त्रिभुज है, त्रिभुज की एक भुजा है, इस भुजा के इस मध्य बिंदु को, ये भुजा का मध्य बिंदु है डी, भुजा ए बी का मध्य बिंदु है डी, तो इस मध्य बिंदु से इसके सम्मुख वाले शीर्ष को मिलाने वाली जो रेखा होती है, ये रेखा, ये वाली, ये रेखा, ये कहलाती है माध्यिका।
ठीक है, ये क्या कहलाती है? माध्यिका कहलाती है। तो ये त्रिभुज है हमारा, इसकी भुजा ए बी है, इस ए बी भुजा का ये मध्य बिंदु है, इस मध्य बिंदु से इसके सामने का सम्मुख यही तो हुआ, सम्मुख शीर्ष यही हुआ। तो इस भुजा को इस शीर्ष से मिला दें तो ये जो रेखा खींची जाएगी यहाँ तक, ये रेखा क्या कहलाएगी? माध्यिका कहलाएगी। अब देखिए अगर हम इस वाले कॉर्नर से मिलाना चाहें, इस वाले शीर्ष से मिलाना चाहें, तो इस शीर्ष से इस भुजा को जब मिलाएंगे तो देखिए ये सम्मुख भुजा है, सम्मुख भुजा, इस सम्मुख भुजा का शीर्ष यही है, तो इस सम्मुख भुजा के मध्य बिंदु को शीर्ष से अगर मिला दिया जाए तो जो रेखा बनती है ये वाली रेखा, ये रेखा भी क्या कहलाती है? माध्यिका कहलाती है। ठीक है, इस वाले त्रिभुज में देखिए ये भुजा ए सी है, ए सी का मध्य बिंदु है डी, मध्य बिंदु से उसके सम्मुख वाला शीर्ष हुआ जाके बी, तो मध्य बिंदु से इस सम्मुख वाले शीर्ष को मिलाने वाली ये जो रेखा है यही रेखा हमारी माध्यिका कहलाती है। ठीक है, क्लियर हो गया माध्यिका क्या होती है कि त्रिभुज के किसी भी भुजा के मध्य बिंदु को उसके शीर्ष से मिला दिया जाए, किसी भी भुजा के मध्य बिंदु को उसके शीर्ष से मिला दिया जाए तो मिलाने वाली रेखा त्रिभुज की माध्यिका कहलाती है। ठीक है, इसके बाद हम लोग आते हैं शीर्ष लंब पर। शीर्ष लंब क्या होता है? तो किसी शीर्ष लंब, उसके नाम से ही स्पष्ट है, शीर्ष लंब, शीर्ष से डाला गया लंब। ठीक है, शीर्ष से डाला गया लंब शीर्ष लंब कहलाता है। माध्यिका मतलब होता है मध्य बिंदु, माध्यिका के नाम से स्पष्ट है मध्य बिंदु मतलब भुजाओं के मध्य बिंदु से उसके शीर्ष को मिला दें तो माध्यिका हो गई, और शीर्ष लंब से उसकी भुजा पे डाल दें तो वो हो गया लंब हो गया। तो देखिए ये एक त्रिभुज है ए बी सी है, तो त्रिभुज के किसी शीर्ष से सम्मुख भुजा पर खींचा गया लंब शीर्ष लंब कहलाता है। ठीक है, तो त्रिभुज की किसी भी शीर्ष से, शीर्ष मान लीजिए ए बी सी का शीर्ष सी है, इस शीर्ष से एक लंब डालेंगे तो एक भुजा ए बी पर पॉइंट बनेगा जाके डी। ठीक है, ये मध्य बिंदु हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है, ये त्रिभुज पर डिपेंड करता है कि त्रिभुज किस तरह का है। ठीक, तो यहाँ से एक हमने लंब डाला, वो भुजा ए बी पड़ा, पॉइंट हो गया डी, तो ये ए सी डी है, यही हमारा क्या कहलाएगा, शीर्ष लंब कहलाएगा, क्योंकि यही शीर्ष से इस पे डाला गया है। ठीक है, इसके बाद देखिए त्रिभुज ए बी सी है, ए बी सी है, इसका हमने मान लिया शीर्ष बी है। अगर हम बी को शीर्ष मान लें तो बी से भुजा ए सी पर एक लंब डालें तो लंब पड़ेगा बी डी, और यही बी डी लंब क्या कहलाएगा, शीर्ष लंब कहलाएगा। इसी को हम लोग कहेंगे शीर्ष लंब। ठीक है, अगला त्रिभुज हमने बनाया ए बी और सी, इसका हमने मान लिया कि शीर्ष का जो है वो शीर्ष बिंदु है, तो सी से भुजा ए बी पर हमने एक लंब डाला, ये डी, इसका पॉइंट बन गया डी, तो ये सी डी क्या कहलाएगा, ये इस त्रिभुज का शीर्ष लंब कहलाएगा। तो समझ गए होंगे शीर्ष लंब क्या होता है कि त्रिभुज के किसी भी शीर्ष से उसकी सम्मुख भुजा पर डाला गया लंब शीर्ष लंब कहलाता है। और माध्यिका होती है त्रिभुज की किसी भी भुजा का मध्य बिंदु से उसके शीर्ष को मिला दें तो जो रेखा बनती है वो माध्यिका कहलाती है। तो शीर्ष लंब और माध्यिका में अंतर समझ गए होंगे क्या होती है। माध्यिका भुजा का मध्य बिंदु होता है, शीर्ष लंब मध्य बिंदु हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है, वो त्रिभुज पर डिपेंड करता है, वो सिर्फ उसके शीर्ष से भुजा पे डाला गया लंब ही कहलाएगा शीर्ष लंब। इतनी बात क्लियर हो गई हो तो नोट कर लीजिए, फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं। इसके बाद देखिए अगला पॉइंट है हमारा लंबार्धक। लंबार्धक क्या होता है? लंबार्धक होता है त्रिभुज की किसी भी भुजा के मध्य बिंदु पर एक ऐसी भुजा जो लंब हो वो कहलाती है लंबार्धक। ठीक है, देखिए एक त्रिभुज बना हुआ है हमारा, त्रिभुज है ए बी और सी, ए बी और सी। इस त्रिभुज की तीन भुजाएँ हैं, तीनों भुजाओं पर भुजा का एक मध्य बिंदु है, ये ये मध्य बिंदु होगा ये वाला, इसे मान लिया डी, इसे मान लिया ई और इसे मान लेते हैं हम एफ। तो त्रिभुज की भुजाओं के मध्य बिंदुओं पर जो रेखा लंब होती है, जैसे एक रेखा ये आई इस पे लंब हो गई, ये रेखा इस पे लंब हो गई, ये रेखा इस पे लंब हो गई, त्रिभुज के मध्य बिंदुओं की जो भुजाएँ हैं त्रिभुज की, इनके मध्य बिंदुओं पर जो भी रेखा लंब होती है वही इसका लंबार्धक कहलाता है। ठीक है, और जो लंबार्धक होता है ये वाला जो कोण बनता है ये भी नब्बे अंश होता है और ये भी नब्बे अंश होता है, ये भी नब्बे पे काटती है, ये भी नब्बे पे काटती है, ये भी नब्बे पे काटती है और ये भी नब्बे पे काटती है। ठीक है, तो त्रिभुज के मध्य बिंदुओं, त्रिभुज की भुजाओं के मध्य बिंदुओं पर जो रेखा लंब होती है वही उसका लंबार्धक कहलाती है। ठीक है, फिर बात करते हैं हम कोण अर्धक। कोण अर्धक क्या होता है? त्रिभुज में तीन कोण होते हैं, तीनों कोणों को आधा करने वाली ही रेखा या भुजा उसकी जो उन्हें दो भागों में बराबर बराबर बांट देती है वही उसका क्या कहलाती है, कोण अर्धक कहलाती है। ठीक है, त्रिभुज में तीन कोण होते हैं, तीनों कोणों को एक भुजा आधा आधा बांट देती है, एक ये वाली, एक ये वाली और एक ये वाली। एक रेखा ये हमारी पी है, ये क्यू है और ये आर है। इन तीनों कोणों को आधा आधा भागों में बांट रही है, तो दो बराबर भागों में बांटने वाली रेखा क्या कहलाती है, कोण अर्धक कहलाती है। ठीक है, फिर हम बात करते हैं केंद्रक या गुरुत्व केंद्र। ये केंद्रक, गुरुत्व केंद्र, लंब केंद्र और परिकेंद्र, तीनों पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट हैं, यहाँ से एक क्वेश्चन अवश्य आएगा। ठीक, केंद्रक या गुरुत्व केंद्र क्या कहलाता है? गुरुत्व केंद्र मतलब एक ऐसा केंद्र होता है जो बिल्कुल सेंटर पे हो, त्रिभुज के सेंटर पे हो। तो त्रिभुज की जो माध्यिकाएँ होती हैं, माध्यिकाएँ जहाँ पे काटती हैं वही त्रिभुज का गुरुत्व केंद्र कहलाता है। तो जो माध्यिका होती है ये, ये बिल्कुल मध्य में काटेगी जाके, यहाँ पर भी मध्य में काटेगी और यहाँ भी मध्य में काटेगी। ठीक है, तो त्रिभुज की माध्यिका ए यहाँ से मिला दी, वी को यहाँ से मिला दिया, सी को यहाँ से मिला दिया, और जो मध्य बिंदु जी है ये क्या कहलाता है, हमारा गुरुत्व केंद्र कहलाता है या केंद्रक कहलाता है। ठीक, इसके बाद करते हैं लंब केंद्र की। लंब केंद्र क्या होता है?
त्रिभुज के शीर्ष लंबों का जो प्रतिच्छेद बिंदु होता है वही लंब केंद्र कहलाता है। ये त्रिभुज है हमारा ए बी सी, ठीक, ए बी और सी एक त्रिभुज है। इसके शीर्ष लंबों का प्रतिच्छेद बिंदु, शीर्ष लंब का मतलब है इसके बी वाले शीर्ष से एक लंब डाला, ए शीर्ष से एक लंब डाला और सी वाले शीर्ष से सामने वाली भुजा पे एक लंब डाला। तो तीनों लंब हमने डाले, जहाँ पे तीनों आकर काटेंगे वही इसका लंब केंद्र कहलाएगा। ठीक है, जहाँ पर तीनों केंद्र, जहाँ पर तीनों लंब काटेंगे वही केंद्र क्या कहलाएगा, इसका लंब केंद्र कहलाएगा। ठीक, फिर बात करते हैं हम लोग परिकेंद्र की। परिकेंद्र क्या होता है? तो त्रिभुज की भुजाओं के लंबार्धकों का प्रतिच्छेद बिंदु। त्रिभुज की जो भुजाएँ होती हैं उनके एक लंबार्धक डाला जाता है, जो हम लोग ऊपर पढ़ चुके हैं। लंबार्धक जो त्रिभुज की तीनों भुजाओं के मध्य बिंदुओं पर पड़ता है, ये वाला भी मध्य बिंदु है, ठीक, ये वाला भी मध्य बिंदु है और ये वाला भी मध्य बिंदु है। तो त्रिभुज की तीनों भुजाओं के मध्य बिंदुओं पर जो लंब पड़ता है, जो भुजा लंब होती है, वही उसका लंबार्धक कहलाती है। और लंबार्धकों का जो प्रतिच्छेद बिंदु होता है वही लंब केंद्र अर्थात परिकेंद्र कहलाता है। सॉरी, ठीक, लंबार्धकों का जो प्रतिच्छेद बिंदु होता है, लंबार्धकों का जो प्रतिच्छेद बिंदु होता है वही इसका परिकेंद्र कहलाता है। अर्थात तीनों भुजाओं के मध्य बिंदुओं पर जो रेखा लंब होती है, तो तीनों रेखाओं पर भुजा जो लंब होगी, तीनों लंब केंद्रों का जो कटान बिंदु होगा और जो प्रतिच्छेद बिंदु होगा वही उसका परिकेंद्र कहलाएगा। ठीक है, इतने पॉइंट क्लियर हो गए होंगे, इन्हें नोट कर लीजिए, फिर आगे बढ़ते हैं हम लोग। इसके बाद अगला पॉइंट है हमारा अंतःकेंद्र। अंतःकेंद्र क्या होता है? त्रिभुज के कोण अर्धकों का प्रतिच्छेद बिंदु अंतःकेंद्र कहलाता है। ठीक है, ये हमारा त्रिभुज है ए बी और सी। ठीक है, ए बी और सी एक त्रिभुज है। त्रिभुज के ये कोण है पहला, ये दूसरा कोण है और ये तीसरा कोण है। तीनों कोणों का एक कटान बिंदु होगा इस तरह से, जहाँ पे तीनों बिंदुओं को मिलेगा आके। त्रिभुज के तीनों कोणों का जो प्रतिच्छेद बिंदु है कोण अर्धक, इनके कोणों को हम आधा करेंगे। आधा करने के बाद इस रेखा को जब मिलाएँगे, मिलाने के बाद जो यहाँ पे आके ये रेखाएँ मिलेंगी, यही हमारा क्या कहलाएगा, अंतःकेंद्र कहलाएगा। अर्थात त्रिभुज के तीनों कोणों को विभाजित आधा आधा करने वाली रेखा को आगे बढ़ाने पर जहाँ वो आके एक दूसरे को प्रतिच्छेद करती हैं, वही उसका जो है अंतःकेंद्र कहलाता है। कुछ महत्वपूर्ण बिंदु नोट किए हैं, यहाँ से परीक्षा में एक बिंदु जरूर आएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इन्हें नोट कर लीजिए कॉपी पर और याद भी कर लीजिए। क्या है कि सभी त्रिभुजों का जो केंद्रक होता है, चाहे वो समकोण त्रिभुज हो, चाहे न्यून कोण हो, चाहे अधिक कोण हो, इन तीनों त्रिभुजों की बात हो रही है। सभी त्रिभुजों का, चाहे समकोण त्रिभुज हो, चाहे न्यून कोण त्रिभुज हो, चाहे अधिक कोण त्रिभुज हो, जो केंद्रक या जो गुरुत्व केंद्र होता है वो त्रिभुज के अंदर होता है। ठीक है, आपसे प्रश्न पूछा जाएगा कि समकोण त्रिभुज या न्यून कोण त्रिभुज या अधिक कोण त्रिभुज का केंद्रक कहाँ होता है, तो ऑप्शन होगा त्रिभुज के अंदर होता है। ठीक, दूसरा पॉइंट है न्यून कोण त्रिभुज का लंब केंद्र कहाँ होता है, तो न्यून कोण त्रिभुज अगर है और उसका जो लंब केंद्र है वो भी त्रिभुज के अंदर ही रहता है। न्यून कोण त्रिभुज का लंब केंद्र त्रिभुज के अंदर रहता है। अगला पॉइंट है समकोण त्रिभुज का लंब केंद्र कहाँ होता है, तो समकोण का शीर्ष ही उसका लंब, उसका लंब केंद्र होता है। जो समकोण त्रिभुज होता है हमारा, समकोण त्रिभुज का जो शीर्ष होता है, समकोण वाला जो शीर्ष होता है वही उसका लंब केंद्र कहलाता है। कि देखिए इस तरह से एक समकोण त्रिभुज बनेगा, ठीक, इस तरह से समकोण त्रिभुज बनेगा, तो जो समकोण वाला जो शीर्ष है ये, ये यही इसका क्या कहलाता है, लंब केंद्र कहलाता है। ठीक, फिर कह रहे हैं अधिक कोण त्रिभुज का लंब केंद्र कहाँ होता है, तो जो अधिक कोण त्रिभुज है उसका लंब केंद्र त्रिभुज के बाहर होता है। तो इन चारों पॉइंटों में आपको क्या याद रखना है कि सभी त्रिभुजों का जो गुरुत्व केंद्र होता है वो त्रिभुज के अंदर होता है, न्यून कोण त्रिभुज का लंब केंद्र त्रिभुज के अंदर होता है, समकोण त्रिभुज का लंब केंद्र शीर्ष ही होता है उसका, अधिक कोण त्रिभुज का लंब केंद्र त्रिभुज के बाहर होता है। अब बात करते हैं हम परिकेंद्र की। ठीक, परिकेंद्र कहाँ होता है, ये बात थी लंब केंद्र की। ठीक, परिकेंद्र की बात करते हैं तो त्रिभुज का जो परिकेंद्र होता है त्रिभुज के तीनों शीर्षों से समान दूरी पर होता है। प्रश्न आता है कि त्रिभुजों का परिकेंद्र कहाँ होता है, तो हमें पता होना चाहिए शीर्षों से समान दूरी पर स्थित होता है। त्रिभुज का जो परिकेंद्र है वो त्रिभुज के शीर्षों से समान दूरी पर स्थित होता है। फिर कह रहे हैं न्यून कोण त्रिभुज का परिकेंद्र कहाँ होता है, तो न्यून कोण त्रिभुज का परिकेंद्र त्रिभुज के ही अंदर होता है। समकोण त्रिभुज का परिकेंद्र कहाँ होता है, तो समकोण त्रिभुज का परिकेंद्र उसके कर्ण का जो मध्य बिंदु होता है वही होता है। कर्ण होती है त्रिभुज की सबसे बड़ी वाली भुजा। ठीक, तो समकोण त्रिभुज का परिकेंद्र त्रिभुज के कर्ण का मध्य बिंदु होता है। फिर करें अधिक कोण त्रिभुज का परिकेंद्र कहाँ होता है, तो अधिक कोण त्रिभुज का परिकेंद्र त्रिभुज के बाहर होता है। ठीक, अधिक कोण त्रिभुज का परिकेंद्र त्रिभुज के बाहर होता है। अब बात करते हैं अंतः केंद्रों की। ठीक है, अंतः केंद्रों की जो पॉइंट यहाँ पे लिखे नहीं गए हैं आप नोट कर लीजिए कि जो अंतः केंद्र होता है, अंतः केंद्र सभी त्रिभुजों का अंतः केंद्र होता है वो त्रिभुज के अंदर ही होता है। ठीक, सभी त्रिभुजों का जो अंतः केंद्र होता है वो त्रिभुज के अंदर होता है। उम्मीद करता हूँ इतने पॉइंट आपको क्लियर हो गए होंगे। और यहाँ से एक प्रश्न आपको परीक्षा में अवश्य मिलेगा, ईमानदारी के साथ पढ़िएगा, मेहनत करिएगा। 28 तारीख की परीक्षा में आपको एकदम मस्त पेपर हल करके आना है। इसके बाद हम अगला टॉपिक लेकर आएंगे त्रिभुजों की समरूपता पर आधारित और उसके बाद त्रिभुजों के क्षेत्रफल पे। तो आगे के भी वीडियो अवश्य देखिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।